Hello friends, welcome back to my channel that is English Field and you know here we prepare for TGT PGT English Literature. Today video is very important. Already I have uploaded Tintern abbey के जो main points हैं जिनसे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं और कौन-कौन से main points हैं जो आपको पता होने चाहिए एग्जाम ओरिएंटेड, वो सारे पॉइंट्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं, तो उनको आप देखिए। बट उससे पहले आप इसकी समरी को भी बहुत अच्छे से समझिए, तभी आप उन पॉइंट से कनेक्ट कर पाएंगे और आपको वो अच्छे से याद हो पाएंगे। एज I always say कि, अ, रटने की एक लिमिट होती है, रट के आप बहुत ज़्यादा दिन तक उसको रिटेन नहीं कर सकते हैं, इसलिए मैं ये आपको सजेशन दूंगी कि आप इसकी समरी को पहले अच्छे से समझिए, क्योंकि इस समरी को जब आप ये वीडियो पूरा देख लेंगे, ये दो पार्ट्स में आएगा आपके पास, because you know 160 lines हैं इसमें, थोड़ी लेंदी पोएम है। मैंने कोशिश की है दो वीडियो में इसको पूरे तरीके से समअप करने की, तो आप इसको देखिए, उसके बाद में जो पॉइंट्स हैं, जो क्वेश्चंस हैं, उनका आंसर आप खुद ही वीडियो के बीच में आराम से दे देंगे। वैसे तो उस वीडियो में मैंने सारे पॉइंट्स क्लियर किए हैं, बट थोड़ा सा ओवरव्यू आप देख लीजिए, because हो सकता है पहले आप ये वीडियो देख रहे हो। तो Tintern abbey के बा-, की पोएम का एक्सप्लेनेशन है, टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन। इसका जो फुल टाइटल है lines written a few miles about Tintern Abbey, ये इसका फुल टाइटल है। 5 साल बाद दोबारा से उन्होंने रिवर वे को, अ, रिविजिट किया है। पहले 5 साल पहले किया था, तब उनका बॉयहुड था, और फिर से 5 साल बाद उन्होंने इसे विजिट किया है 13 जुलाई 1798। इसीलिए इसे revisiting on the bank of river Wey बोलते हैं। ये एक नेचर पोएट है, आपको पता है, और इस पोएम में भी इन्होंने अपनी सोल को नेचर से कैसे कनेक्ट किया, क्या एनालाइज किया, उसी के बारे में बताया है।
आइए तो देखते हैं। एक्चुअली ये जो wordsworth की पोएम है, as you all know wordsworth is a nature loving poet, तो ये नेचर से ही रिलेटेड है और नेचर को इन्होंने बहुत ही पास से एनालाइज किया है, बहुत ही करीब से उन्होंने नेचर को फील किया है। एज you all know कि अगर वो नेचर लविंग है तो नेचर को एक अलग लेवल पे ले जाके डिविनिटी से उन्होंने इसे कनेक्ट किया है। जो वीडियो है इसके main points का Tintern abbey के, उनमें ये सारे पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि पहले आप समरी समझ लो, पूरी पोएम का एक्सट्रैक्ट समझ लो, उसके बाद में आप पॉइंट्स को करोगे तो खुद ब खुद आपको क्वेश्चंस के आंसर्स मिल जाएंगे। So let's start. 5 years have passed, 5 summers with length of 5 long winters, and again I hear these waters rolling from their mountain springs. So here, 5 years have passed, 5 summers with the length. इनका यहाँ पे 5 years, 5 summers, ये बोलने का मतलब है कि काफ़ी लंबा समय निकल चुका है। As I have told you कि इन्होंने दोबारा से 5 साल के बाद में रिविजिट किया है रिवर वे पे, Tintern abbey पे, तो उसी को वो बता रहे हैं कि 5 इयर्स have passed और उस 5 सालों में 5 समर भी निकल गए, काफ़ी लंबा टाइम निकला जिसमें लॉन्ग विंटर भी निकले। And again I hear these waters, और फिर से नेचर से ही रिलेटेड बताया है, पूरी नेचर की ब्यूटी को उन्होंने इसमें डिपिक्ट किया है। These waters Rolling from their mountain springs, कि ये जो वाटर है रोलिंग, जिस तरीके से झरना बहता है, पानी गिरता है, तो जो रोलिंग की आवाज़ आती है with a soft inland murmur, murmuring फुसफुसाना जिसको कहते हैं, जो पानी की धीमी धीमी आवाज़ आती है। Once again do I behold the steep and lofty cliffs, और फिर से मैं इन चट्टानों को देख रहा हूँ, इस पानी की आवाज़ को मैं सुन रहा हूँ। That on a wild secluded scene impress. Secluded means, uh, तन्हाई, जो अकेले में, जो नेचर की ब्यूटी को फील करते हैं। लाइक आप किसी बीच के पास बैठ जाओ और उसके बाद में शाम के टाइम पे आप उसको फील करने की कोशिश करो तो जैसा आपको लगेगा एकदम peaceful atmosphere. In the same way he is also feeling the natural beauty of Tintern Abbey and he is saying that on a wild secluded scene, wild है, जंगल में है, बट काफ़ी तन्हाई है यहाँ पे, बहुत ही शांति है। Thoughts of more deep seclusion and connect the landscape with the quiet of the sky. और ये नेचर देखने से उन्हें ऐसा लग रहा है the landscape with the quiet of the sky, जैसे आकाश और ज़मीन एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हो, एक दूसरे से उनकी जो ब्यूटी है वो कनेक्ट कर रही हो, एक दूसरे से उनको जोड़ रहा हो। Thoughts of more deep seclusion, और ये सारी ब्यूटी देख के, ये सारा जितना भी नेचर का, अ, एटमॉस्फेयर है, ब्यूटी है, इसको देख के उन्हें और भी ज़्यादा कनेक्टेड फील हो रहा है और काफ़ी गहराई से सोचने के लिए वो मजबूर हो गए हैं, जिसको और भी इंटरनली उस नेचर की ब्यूटी को वो फील कर सकें, क्योंकि वैसे भी वो पाँच साल बाद दोबारा आए हैं तो वो सारी ब्यूटी वो रिकॉल कर रहे हैं और प्रेजेंट में उन्होंने ये पोएम लिखी है उसको देखते हुए Tintern abbey के टूर पे। Now see the next one. The day is come when I again repose. तो वो दिन आ गया है जब मैं दोबारा से यहाँ पे विजिट कर रहा हूँ। Here under this dark sycamore and view these plots of cottage ground, these orchard tufts which at the season with their unripe fruits. तो यहाँ पे वो बोल रहे हैं, यहाँ पे भी उन्होंने ब्यूटी को ही रिप्रेजेंट किया है और वो फील कर रहे हैं। साइकामोर एक ट्री होता है, उसके अंडर में बैठ के वो नेचर की जितनी भी ब्यूटी उसको एब्जॉर्ब कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि इसके नीचे लेट के जब मैं देख रहा हूँ प्लॉट्स ऑफ कॉटेज ग्राउंड, वहाँ पे कुछ कॉटेज बने हुए हैं ग्राउंड के आसपास, उनको मैं देख रहा हूँ। ऑर्चर्ड टफ्ट्स देख रहा हूँ, जो बागीचा है वहाँ पे फ्रूट्स का या फ्लावर्स का, उनको देख रहा हूँ। With that the season, season means ये जो सीज़न है कब आए थे वो, थर्टीन जुलाई को, तो उन्होंने जुलाई में विजिट किया और सीज़न को देख रहा हूँ। When the fruits are unripe, और अभी फ्रूट्स क्या हैं, वो अनराइप हैं, पके हुए नहीं हैं। Are clad in, uh, one green hue, जैसे कि आपने देखा होगा ग्रीन ह्यू मीन्स जैसे फ्लाई में ह्यू, उसकी जो बॉडी रहती है वो ग्रीनिश रहती है। इन द सेम वे ये फ्रूट्स हैं वो अनराइप हैं, अभी पके नहीं हैं। तो उसको देख के उन्हें फील हो रहा है कि ये सारे जो ग्रीनरी के अंदर ही क्या हो जा रहे हैं, हाइड हो जा रहे हैं, छुप हो जा, छुप जा रहे हैं, सॉरी।
And lose themselves mid groves and copses. Once again I see these hedges row. और इसके अंदर वो छुप गए हैं ग्रीनरी के अंदर। और these hedge row, hedge row means होता है जो लंबाई में एक साथ पेड़ लगे हुए रहते हैं एक ही लाइन में। मान लीजिए एक बहुत बड़ी सी लैंड है और वहाँ पे ऐसे लीनियर वे में कुछ ट्रीज लगे हुए हैं, तो ये लैंड को दोनों को सेपरेट करते हैं, कहीं भी, चाहे इधर है चाहे इधर है, ऐसे ट्रीज लगे हुए हैं, तो उसको बोलते हैं hedge. Little lines of, of sportive wood run wild these pastoral farms. तो ये जो लुक होता है, जिस टाइप की हेजेस बनी होती हैं, एक लाइन बनी होती है पेड़ों की, तो जो लैंड को डिवाइड करती है, तो ये हमारे जो देहाती टाइप के फार्म होते हैं, जो गांव के एरिया होते हैं, विलेज फार्म होते हैं, पेस्टोरल फार्म्स होते हैं, वहाँ पे ऐसा नज़ारा देखने को मिलता है। Green to the very door and wreaths of smoke sent up in silence from among the trees. और ऐसा लग रहा है जैसे वहाँ से एक धुआं सा निकल रहा हो, एक धुआं सा, एक ग्रीनरी में से एक धुआं सा निकल रहा हो, विद सम अनसर्टेन नोटिस, जो कि कोई सर्टेनिटी नहीं है कि वो धुआं किस चीज़ का है। As might seem of vagrant dwellers in the householdless, in the houseless woods. ऐसा भी हो सकता है कि कुछ जो हाउस हैं, जो वहाँ पे जो लकड़ियाँ हैं उनमें से वो धुआं आ रहा हो और वो उन ट्रीज से पास आउट हो रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि जैसे वहाँ से धुआं निकल रहा हो, तो वो नेचर की ब्यूटी को और भी ज़्यादा एनहांस कर रहा है और भी अपीलिंग लग रही है। और सम और ऑफ सम मीन्स इस धुएं में, इस ब्यूटी में अनसर्टेनिटी है, सर्टेनिटी नहीं है। ये बस wordsworth को दिखाई दे रहा है और वो बोल रहे हैं कि हो सकता है ये धुआं हर्मिट के किसी, अ, पुजारी की केव से आ रहा हो, where by his fire the hermit sits alone, जहाँ पे हर्मिट अकेले बैठते हैं और अपना पूजा पाठ वगैरह कुछ करते हैं, तो हो सकता है ये धुआं वहाँ से भी आ रहा हो। So there is not certainty in this that from where this soot is coming, but somewhere it is coming and it is, uh, it looks very appealing. जब वो ग्रीनरी में से वो धुआं, एक छल्लेदार धुआं बन के निकलता है, तो वो बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। उसको उन्होंने बहुत ही करीब से फील किया है और ब्यूटीफाई किया है। These beauteous forms, though a long absence, have not been to me, as is a landscape to a blind man's eye. अब ये बोल रहे हैं कि ये जो मैंने दृश्य देखा है, ये जो ब्यूटी मैंने देखी है, दो लॉन्ग एब्सेंस, काफ़ी लंबे टाइम बाद, पाँच साल के बाद मैं यहाँ पे आया हूँ, इसको मैंने रिविजिट किया है। Have not been to me, ऐसा नहीं है कि, अ, ये सारी चीज़ें मैं भूल गया था, हमेशा ये मेरे दिमाग में इसने छाप छोड़ी थी। जो लंबे डिस्टेंस से, लंबे टाइम से मैं एब्सेंट था यहाँ पे, ये एब्सेंस मुझे बार बार यहाँ खींचती रही, याद दिलाती रही। As is a landscape to a blind man's eye, जैसा कि अगर एक आदमी किसी सीन को लास्ट टाइम देखता है और फिर वो अगर ब्लाइंड हो जाता है तो उसको कैसा लगता है, जो छाप लास्ट टाइम जो पिक्चर उसने देखी होती है वो उसके माइंड में पूरी तरीके से प्रिंट हो जाती है, उसे याद रहती है। In the same way when I visited that time, ये सीन भी मेरे माइंड में अच्छे से प्रिंट हो गया था। But oft in lonely rooms and mid the din of the towns and cities I have owed to them. I have owed to them means जब मैं वहाँ पे अकेला रहता था, वीरान अपने कमरे में रहता था, उस, अ, पूरे टाउन और सिटी की, अ, जो मेरा शहर था वहाँ के शोर शराबे में भी जब मैं थोड़ा सा भी, अ, आराम के समय में रहता था, अपने अकेले वक्त जब मैं बिताता था, तो मुझे ये सारी चीज़ें, वहाँ की जो ब्यूटी थी वो हमेशा मुझे याद आती थी। In hours of weariness sensations sweet, weariness means जब मैं थका हुआ रहता था, felt in blood and felt along the heart. तो ये जो सारे सेंसेशंस थे, ये जो स्वीट सेंसेशंस थे, appealing sensation of nature that I had visit that time पाँच साल पहले, तो वो सारी चीज़ें मेरे माइंड में, मेरे ब्लड में पूरी तरीके से घर कर गई थी। And passing even into my purer mind with tranquil restoration, feelings too of unremembered pleasure, such perhaps as have no slight or trivial influence on that best portion of a good man's life. अब यहाँ पे ये बोलते हैं कि ये सारी चीज़ें जैसे मेरे ब्लड में फ्लो कर रही थी, पूरे मेरे अंदर रमा गई थी। And passing even to my purer mind, और मेरे पूरे माइंड पे इस पूरे, अ, नेचर का जो इम्पैक्ट पड़ा था, जो इस ब्यूटी का इम्पैक्ट पड़ा था, वो पूरी तरीके से रिस्टोर हो गई थी। Feelings too of unremembered pleasure, और इस तरीके का प्लेजर था जिसको मैं कभी भूल नहीं पाया, जिसको क-, ऐसा था ही नहीं कि मुझे याद करने की ज़रूरत पड़े, क्योंकि वो तो मेरी पूरे ब्लड में फ्लो हो रहा था। As of no slight और ट्रिवियल इन्फ्लुएंस, बट इसका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था मेरी लाइफ पे। लेकिन अब जब मैं दोबारा आया हूँ, अब आगे की लाइंस में आप देखिएगा, on that best portion of a good man's life, जो कि जब मैं उस टाइम पे आया था तो ये मेरी लाइफ का एक बेस्ट पोर्शन था। It was very good because it left a very good impact on me. तो इस तरीके से इन्होंने इनके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ा उस ब्यूटी का, और इतने लंबे डिस्टेंस बाद जो ये आए उसके बारे में इन्होंने बताया। अब देखते हैं his little nameless unremembered acts of kindness and of love, nor less I trust, to them I may have owed another gift. अब इन्होंने नेचर की ब्यूटी को, यहाँ की जो फीलिंग है उससे जो इम्पैक्ट इनकी लाइफ में पड़ा है उसके बारे में ये एक्सप्लेन कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं और बता रहे हैं कि मुझे बस इम्पैक्ट ही नहीं पड़ा, इन्फ्लुएंस ही नहीं हुई मेरी लाइफ, मुझे एक और गिफ्ट मिला इससे।
क्या गिफ्ट था वो? His little nameless unremembered acts of kindness and of love. मुझे लोगों से प्यार करना, tenderness, softness in my voice, in my soul, जिस तरीके से हमें बहुत पोलाइट रहना चाहिए, तो वो सारी चीज़ें मेरे नेचर में आई। Nor less I trust to them I may have owed another gift. और मे बी और भी बहुत सारी चीज़ें, सिर्फ इतना ही नहीं और भी चीज़ें मुझे सीखने को इससे मिली हो या मेरे, अ, मेरे अंदर जो ट्रांसफॉर्मेशंस आए हों ऑफ आस्पेक्ट मोर सबलाइम। देखिए टेंडर एंड सबलाइम इसकी थीम भी है। जब आप पॉइंट्स पढ़ेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि टेंडर एंड सबलाइम इसकी थीम है। तो इम्पैक्ट जो wordsworth के ऊपर पड़ता है इस नेचर की ब्यूटी का, इस पीसफुल एटमॉस्फेयर का, उसको उन्होंने बताया कि उनकी आत्मा पे, इसका आत्मा इन द सेंस कि उनकी पर्सनालिटी पे, उसकी पर्सनालिटी को ट्रांसफॉर्म करने में ये क्या रोल प्ले करता है, ये नेचर का impact. In which the burden of the mystery, actually आज burden of the mystery इस दिस मिस्टीरियस वर्ल्ड में जिस तरीके से हम खो जाते हैं अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में, या फिर जो प्रॉब्लम्स हर्डल्स हमारी लाइफ में आती हैं, in which the heavy and the weary weight, जिस तरीके से हमें थकान हो जाती है अपनी डेली रूटीन्स करते हुए, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाते हुए, of all that unintelligible world, ये जो अनइंटेलिजिबल वर्ल्ड है, यहाँ पे हम सारी चीज़ों को निभाते हुए जो थक जाते हैं, जो प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए, जितनी सारी चीज़ें हमारी लाइफ में होती है, तो उन सब चीज़ों से मैं बाहर निकला, इज़ लाइटेंड। ये लाइन देखिए यहाँ पे, इज़ लाइटेंड। तो इस मिस्टीरियस वर्ल्ड से निकलने में मुझे हेल्प मिली और इससे मैं जब बाहर आया तो मुझे बहुत ही हल्का महसूस हुआ। That serene and blessed mood, वो जो ब्लेस्ड मूड, ब्लेस्ड इसने क्यों बोला है? जब आपके साथ में कुछ भी बहुत अपीलिंग होता है, अच्छा होता है, तो you feel as if you are blessed, कोई आपको एक आशीर्वाद की तरह मिला है वो। और जब कोई चीज़ आपको अपीलिंग नहीं लगती है, सूदिंग नहीं लगती है, तो वो आपके लिए कर्स बन जाती है। तो इन्होंने उस नेचर को भी बोला है कि I am the blessed person that I visited this place again, in which the affections gently led us on until the breath of his corporeal frame and even the motion of our human blood. और जो ह्यूमन ब्लड, जो बॉडी में हमारे ब्लड फ्लो हो रहा है, जो मोशन है, जो हमारी डेली एक्टिविटीज़ हैं, उसको इस नेचर ने बहुत, अ, लाइट फील कराया मुझे, इस मिस्टीरियस लाइफ से बाहर निकाला। Almost almost suspended we are asleep in body and become a living soul. और उसके बाद में मैं क्या बन गया? एक लिविंग सोल, जिस सोल को इतना प्योर होना चाहिए, जिसमें टेंडरनेस होनी चाहिए, काइंडनेस होनी चाहिए, लव होना चाहिए, अफेक्शन होना चाहिए। तो ये सारे ट्रांसफॉर्मेशंस मेरे अंदर हुए after the tour of this Tintern Abbey.
While with an eye made quiet by the power of harmony and the deep power of joy. Deep power of joy means जो डेप्थ है इस नेचर की, इसने मेरी पर्सनालिटी को ट्रांसफॉर्म किया। जो हारमोनी इस नेचर से मुझे मिलती है, उसने मुझे जो बर्डन्स हमारी लाइफ के होते हैं उनसे मुझे रिलीज़ किया और मुझे पीसफुलनेस जो फीलिंग होती है, जो पीस की जो फीलिंग होती है, उसको पूरी तरीके से एनालाइज करने का मौका दिया। We see into the life of things. और जो जॉय होना चाहिए, एक तो हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, अपने हर्डल्स को फेस करते करते, सारी चीज़ों को करते करते बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और उसको देखते हुए हमारा चेहरा कुछ ऐसा लटक जाता है। लेकिन वही सारी चीज़ें जब हमें कोई चीज़ अपीलिंग मिलती है तो उन्हीं सारी चीज़ों में एक अलग सी पावर ऑफ जॉय आ जाती है, उनको करने का एक अलग मज़ा आने लग जाता है, एक अच्छे तरीके से उन चीज़ों को हम निभा पाते हैं ऑल विद हैप्पीनेस। तो उसी फीलिंग को wordsworth ने फील किया कि उनकी लाइफ पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ा, उनकी पर्सनालिटी पे क्या इम्पैक्ट पड़ा। तो नेचर का इस तरीके से उन्होंने कुछ विवरण किया है। अब ये यहाँ पे बोलते हैं, if this but be but a vain belief, yet oh how oft in darkness and amid the many shapes of joyless daylight, when the fretful stir unprofitable and the fear of the world have hung upon the beatings of my heart, how oft in spirit have I turned to thee, O sylvan way, thou wanderer through the woods, how often has my spirit turned to thee. अब इनका ये कहना है कि आपको ये भी नहीं पता, मतलब वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हुए बता रहे हैं कि मैं यहाँ पे जब नहीं आया था, मीन्स जब भी मैं यहाँ पे आने के बारे में सोचता था और मैं यहाँ प्रेजेंट नहीं था, लेकिन मेरी सोल यहाँ से कनेक्टेड थी। जब भी मैं यहाँ के बारे में सोचता था, जो थॉट्स मेरे माइंड में आते थे ऑफ जॉयलेस डिलाइट, तो मेरे माइंड में बहुत सारे थॉट्स आते थे। In darkness amid the many shapes, अलग-अलग तरीके के, अलग-अलग चीज़ें, अंधकार था पूरी सिटी में, मीन्स उसकी लाइफ में वो अंधकार था, क्योंकि wordsworth तो नेचर, अ, पोएट हैं, तो वो उस नेचर को भुला नहीं पा रहे थे, वो वहाँ के सीन को भुला नहीं पा रहे थे। और जब भी वो पूरे सांसारिक बोलते हैं ना अंधकार में जब उसको खोजते थे, जब भी उनको याद आती थी वहाँ की, तो ऐसा नहीं है how often spirit have I turn to thee, तो ऐसा नहीं है कि वो कभी यहाँ पर आए नहीं। उन्होंने अपनी जो सोल थी, अपनी आत्मा थी, उनका जो स्ट्रॉन्ग मेंटल थॉट प्रोसेस था, उसके थ्रू उसको कई बार वहाँ पे भेजा। कहाँ पे? वे रिवर पे कई बार भेजा देखने के लिए, और उसको जंगलों में छोड़ा, इधर उधर भटकी, मीन्स वो उस शांति को, शांति की खोज में। उनका यहाँ पे के लाइंस कहने का मतलब ये है कि जो नेचर में आपको पीस मिलेगा, जो नेचर में आपको शांति मिल सकती है, जो आपकी सोल को एक ट्रांसफॉर्मेशन मिल सकता है, जो एक प्योर आपकी आत्मा बन सकती है, वो आपको कहीं और नहीं मिल सकता। इन वर्ल्डली प्लेजर्स में से तो कभी नहीं मिल सकता है। तो यही उनका बताने का तरीका है और उन्होंने भी वही प्लेजर उसमें से खोज निकाला जो कि सांसारिक भोगों से बहुत दूर है, बहुत अलग है। तो उन्होंने बोला कि मैंने मेरी आत्मा को कई बार भेजा जंगल में, इधर उधर कई जगह वो भटकी है, देखी है। How often has my spirit turn to thee, और कई बार मैंने मेरी स्पिरिट को तुम्हारी तरफ टर्न किया, ऐसा नहीं है। And now with gleams of half extinguished thought, with many recognitions dim and faint, and somewhat of a sad perplexity, the picture of the mind revives again. While here I stand, not only with a sense of present pleasure, but with pleasing thoughts that in this moment there is life and food for future years. And so I dare to hope, though changed no doubt from what I was when. अब इनका कहना है कि जो भी मेरे माइंड में, अ, हाफ एक्सटिंग्विश थॉट्स थे, मीन्स पूरी तरीके से तो मुझे नहीं याद आता था, बट ये नेचर बार-बार मुझे क्या करता था, मेरे माइंड को टच करता था, बार-बार मेरी आत्मा में को कचोटता था, ये बार-बार मुझे याद आता था। क्योंकि देखिए जिस तरह, जिस चीज़ के लिए आप बहुत ज़्यादा इंक्लाइंड होते हैं या फिर आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है तो उस चीज़ की तरफ आप बार-बार जाते हैं। तो ये बोल रहे हैं कि एकदम एग्जैक्ट मुझे सीनरी नहीं याद आती थी या फिर वो चीज़ें एग्जैक्टली मुझे अपील नहीं करती थी, बट थोड़ा-थोड़ा डिम और फेंट, लेकिन हाँ मेरे माइंड में एक रिकग्निशन था, मुझे पहचान थी कि जो थॉट्स मेरे माइंड में आ रहे हैं, जो ब्यूटी मुझे बार-बार मेरे माइंड को टच कर रही है, that beauty is related to the Tintern Abbey scene, is related to Wey river. The picture of mind revives again. और जब अब मैं यहाँ पर आया हूँ, दोबारा से आया हूँ, तो दोबारा से ये सारी पिक्चर क्या हो गई हैं, रिफ्रेश हो गई हैं। और जब वो आधी अधूरी मेरे माइंड में आती थी तब भी मुझे कोई दुख नहीं था उसके बारे में, तब भी मुझे ये नहीं था कि मुझे अच्छे से याद नहीं आ रहा, मैं, मैंने कभी भी उसके लिए सैड फील नहीं किया। और present pleasure but with pleasing thoughts, और आज जब मैंने इसको देखा है तो मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। और प्लीजिंग थॉट्स जो मैंने बताया आपको कि बहुत अपीलिंग लगता है, सूदिंग लगता है, जो आपके कानों को सुनने में अच्छा लगे, आपको फील करने में अच्छा लगे, आपकी आँखों को देखने में अच्छा लगे, उसे कहते हैं हम अपीलिंग, सूदिंग। तो अब जब वो देख रहे हैं तो he is feeling very happy that in this moment there is life and food, कि अब मुझे लग रहा है, जैसे हमें लगता है ना कि हाँ अब हमें सब कुछ मिल चुका है, we have each and everything in our life. तो जब वो ने, उन्होंने दोबारा से इसको विजिट किया तब वो जो फेंट और डिम जितनी भी सिनारियो था उनके माइंड में वो सारा क्लियर हो गया और अब उनके माइंड में कोई भी डाउट नहीं बचा।
और वो पूरी तरीके से चेंज हो गए, पूरी तरीके से उनका थॉट क्लियर हो गया, एक ट्रांसपेरेंसी आ गई और उन्हें अब बहुत अच्छा लग रहा है ये देख करके कि उन्हें सब कुछ मिल गया, क्योंकि वो थे नेचर पोएट, नेचर लविंग, तो नेचर को देख के उन्हें बहुत ही हैप्पी फील हो रहा है। अब देखिए इन्होंने, इनका यहाँ पे कहने का मतलब एक और भी है कि जो थॉट्स जब मैं यहाँ पे पाँच साल पहले आया था तो उस टाइम पे जो प्लेजर मुझे ये नेचर दे रहा था, मीन्स वो नेचर की कितनी वैल्यू करते हैं, कितना रिस्पेक्ट देते हैं उन, उसको नेचर को, और उनकी लाइफ में क्या प्लेस थी उसकी, इससे आप उसको जज कर सकते हो। तो उन्होंने बोला कि जो प्लेजर मुझे उस टाइम पे दे रहा था अब वो प्लेजर मुझे नहीं मिल रहा है। Still I value nature, still ऐसा नहीं है कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, still I am very happy और ऑफ प्रेजेंट प्लेजर। देखिए यहाँ पे एक लाइन है, while here I stand not only with the sense, means यहाँ पे जब मैं खड़ा हूँ तो ऐसा नहीं है कि अब मुझे वो चीज़ अच्छी नहीं लग रही है या फिर अब मुझे आ, उस इस नेचर को देख करके अच्छा नहीं लग रहा है, still I am feeling good. लेकिन बॉयहुड में जब मैं आया था और आज के टाइम में थोड़ा सा डिफरेंस है, तब भी नेचर को मैं बहुत प्यार करता था, आज भी प्यार करता हूँ। और यही जो मेरी मेमोरीज़ हैं जो आज मैं यहाँ से देख रहा हूँ या फिर मुझे जो फील हो रहा है, ये एज अ फूड वर्क करेगा। जो भी नेचर से एक्सट्रैक्ट मुझे मिल रहा है, जो मेरी सोल को प्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है, ये मेरे फ्यूचर ईयर्स में एज फूड सर्व करेगा। जैसे खाना हमारे लिए सर्व करता है, हमारी भूख को मिटाता है, उसी तरीके से wordsworth को क्वेस्ट थी नेचर की, वो नेचर लविंग थे, नेचर में वो अपने ज़िंदगी के सारे सुख खोजते थे। तो उन्होंने बोला है कि अब ये मेरे फूड की तरह वहाँ पे काम करेगा। So this is the extract और you can say essence of this paragraph. Now here he is saying that I came among these hills when like a roe I bounded over the mountains by the sides of the deep rivers and the lonely streams, wherever nature led, more like a man flying from something that he dreads, than one who sought the thing he loved. For nature then, a course of pleasures of my boy's days and their glad animal moments all gone by, to me was all in all I cannot paint. So here actually वो बोल रहे हैं कि जब मैंने उस टाइम पे विजिट किया था, at the time of my boyhood, जब जवानी के टाइम में मैंने, जब मैं यंग था उस टाइम पे मैंने विजिट किया था, that time I was like a heron. तो उस तरीके से I bounded over the mountains, तो मैं पहाड़ों पे जहाँ तक मुझे नेचर दिखाई देता था, डीप रिवर्स, जो डेजोलेट स्ट्रीम्स होती थी। डेजोलेट क्यों बोलते हैं, लोनली क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक, अ, शांति मिलती है हमें ऐसे नेचुरल वातावरण या एटमॉस्फेयर में जाके। तो वो बोलते हैं कि जब मैं वहाँ पे जाता था तो मैं इधर उधर कैसे भी घूमता था, बहुत उछल कूद करता था। Wherever nature led more like a man, एक इंसान से ज़्यादा मैं एक एनिमल की तरह, जैसे खुले जानवर वहाँ पे प्लेजर लेते हैं, लुत्फ़ उठाते हैं उस नेचर का, इन द सेम वे मैं भी नेचर का लुत्फ़ उठाता था, इधर से उधर भागता फिरता था। Flying from something that he dreads, जैसे कि उसे किसी चीज़ का डर ही ना हो। The one who sought the thing he loved, बस उन्हें तो नेचर से प्यार था तो वो उसी की खोज में निकल जाते थे और घूमते थे। For nature in the coarser pleasure of my boyish days. तो एक्चुअली जो ब्रैकेट में लिखा है उससे वो ये बताना चाहते हैं कि जैसे एक एनिमल का मूवमेंट होता है यहाँ से वहाँ, उसी तरीके से उनका भी मूवमेंट पूरे नेचर में यहाँ से वहाँ होता था। आई कैन नॉट पेंट, जिसको कि वो वर्ड्स में बता नहीं सकते हैं कि उन्हें ऐसा करने में या फिर उस टाइम पे जब वो आए थे तो वो किस तरीके से उन्होंने इस दृश्य को महसूस किया था, किस टाइप से उन्होंने इस एटमॉस्फेयर को एनालाइज किया था, फील किया था और अपनी सोल से नेचर को कनेक्ट किया था। तो यहाँ पे वो यही बताना चाहते हैं कि जो कनेक्टिविटी उनके बॉय, अ, टाइम पे जब वो यंग थे उस टाइम पे जो कनेक्टिविटी थी उसकी एक अलग ही डिवाइन लेवल थी, उसका एक लेवल अलग ही। फिर यहाँ पे इनके कहने का मतलब wordsworth का ये भी है कि जो टाइम वहाँ था, जिस तरीके से जब उस टाइम पे वो आए थे अपने यंगर एज में, तो तब जो उनके अंदर एनिमल मूवमेंट्स थे, मींस जितनी उन एक्टिव थे वो, यहाँ से वहाँ जाके पूरे, अ, जंगल को देखना, नेचर को पूरा अच्छे से उसको एनालाइज करना, वो चीज़ अब नहीं है। दैट टाइम हैज़ गॉन। अब वो सारे मोमेंट्स क्या हैं, ऑल गॉन बाय, वो सारे मोमेंट्स जा चुके हैं, अब वो चीज़ें नहीं हैं। जैसे कि एक एनिमल मोमेंट होता है, एक एक्टिव होता है इंसान, अब वो चीज़ नहीं है। But yes, respect for nature, love for nature is still the same. Now what then I was sounding the sounding cataract. Sounding cataract को यहाँ पे एक झरने से कंपेयर किया गया है, एक हैवी फ्लो का झरना है। Haunted me like a passion, the tall rock, the mountain and the deep and gloomy wood, their colours and their forms were then to me. अब यहाँ तक देखिए, इन्होंने बोला है wordsworth ने haunted me like a passion, जैसे कि किसी चीज़ के लिए पैशनेट होते हो ना, like you are very passionate to achieve your target somewhere. In the same way love for nature, he was full of passion to see all those things, to aspire all those things, okay, to have a deep thinking into that nature. तो वो सारी जो टॉल रॉक्स थी, वो ग्लूमी वुड्स थी, डीप मीन्स वो जो घना जंगल था, जो माउंटेन था, वो सब उन्होंने उस टाइम पे देखा।
Their colours and their forms were then to me, जिस तरीके से वो उस टाइम उनको लगे थे और उस टाइम पे जो एक तड़प थी उसको देखने के लिए, पता करने के लिए, चारों तरफ घूमने के लिए, वो सारा जंगल जिसमें वो भटके थे, इधर उधर उन्होंने देखा, घूमा। An appetite, a feeling and a love that had no need of a remote charm. और इस चीज़ के लिए एक्चुअली वो उनका इनर लव है, वो उनकी आत्मा से है वो प्रेम। ऐसा नहीं है कि उसको किसी एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत है, उसको किसी एक्सटर्नल सोर्स की या अट्रैक्शन की ज़रूरत नहीं है। वो उनकी पर्सनल फीलिंग है, वो उनके खुद के इमोशंस हैं। जब वो पाँच साल पहले आए थे उस टाइम पे जो उनके ऊपर छाप छूटी थी उस नेचर की, जितने, जितना वो उससे अट्रैक्ट हुए थे, इन द सेम वे वो बोल रहे हैं कि वही एपेटाइट और फीलिंग ऑफ लव, एपेटाइट बोलते हैं अ काइंड ऑफ डिज़ायर, जब बहुत आपकी इच्छा होती है, लाइक आपकी कुछ खाने की इच्छा होती है तो उसको कहते हैं appetite. In the same way एक जो बर्निंग डिज़ायर होती है आपके अंदर, तो उन वो चीज़ आज भी है, लेकिन उसके लिए किसी एक्सटर्नल सोर्स या अट्रैक्शन की उनको ज़रूरत नहीं है। By thought supplied nor any interest unborrowed from the eye, that time is past and all its aching joys are now no more and all its dizzy raptures. तो वो ये, तो ये बोल रहे हैं कि वो जो सारी चीज़ें हैं वो अब नहीं हैं। जिस तरीके से पहले वो जाके घूमते थे और एक क्वेस्ट थी उनके अंदर जाके घूमने की, देखने की सारी चीज़ों को, तो रिस्पेक्ट आज भी, आज भी वो डीप थिंकिंग करना जानते हैं, आज भी वो इमोशंस उनके फ्रेश हैं। जैसे ही उन्होंने इस प्लेस को विजिट किया वो सारे इमोशंस और फेड सीन्स सारे रिफ्रेश हो गए, बट वो इतने एक्टिव नहीं हैं आप, वो टाइम जो है वो चला गया है, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत लेजीनेस आ गई है उनके अंदर। Nor, not for this faint I nor more nor murmur, other gifts have followed for such loss, I would believe abundant recompense for I have learned. अब वो यहाँ पे बोलते हैं, अब यहाँ पे एक बहुत ही डीप थॉट बताया है william wordsworth ने। ये बोलते हैं कि unborrowed from the eye, unborrowed from the eye से the time, that time is past. अब यहाँ पे ये बोलने का मतलब उनका ये है कि ये जो ब्यूटी, ये जो सीनिक ब्यूटी मैं देख पा रहा हूँ, जिन एलिमेंट्स को मैं सर्च कर पा रहा हूँ इस नेचर में, उसमें मेरे आँखों का कोई रोल नहीं है, उसमें मेरे आई का रोल नहीं है, उसमें रोल है मेरे डीप थॉट प्रोसेस का, मेरे लव का, मेरी टेंडरनेस का, वो फीलिंग जो, अ, मेरी नेचर के लिए है। तो उन चीज़ों को अगर मैं सर्च कर पा रहा हूँ उस ब्यूटी एलिमेंट्स को नेचर में, तो उसमें रोल मेरे थॉट प्रोसेस का है, मेरे इमोशंस का है, ना कि उस नेचर में, अ, जो थॉट प्रोसेस चल रहा है मेरी आँखों का, जो आँखों से हमें दिखाई देता है वो नेचर नहीं होता है। उसको हम कितना फील कर पाते हैं, अपनी सोल को कितना उससे कनेक्ट कर पाते हैं, that is more important. तो नेचर को हमें उस लेवल पे देखना होता है, ना कि हमारी आँखों का उसमें पूरा रोल होता है कि हाँ हमें ये चीज़ें दिखाई दे रही है। वैसे भी कई सारी पोएम्स में मैं आपको ये चीज़ बता चुकी हूँ कि जो पोएट होता है वो जो चीज़ जिस तरीके से देख पाएंगे, जिस डिविनिटी लेवल पे वो कनेक्ट कर पाते हैं किसी भी चीज़ को, उनका थॉट प्रोसेस अलग होता है और कॉमन मैन का जो थॉट प्रोसेस होता है वो अलग होता है। तो उन्होंने उसी की वैल्यू को दिखाते हुए बोला है कि किसी भी चीज़ को अगर आप देखें तो सिर्फ ये मत सोचिए कि आप जो सीनिक ब्यूटी है उसको देख रहे हैं तो that is enough. आप जब तक उससे कनेक्ट नहीं कर पाते डीपली, जब तक आप उसके बारे में नहीं सोच पाते हैं तो वो किसी काम की नहीं है। अब वो बोलते हैं, and all its aching joys are now no more, and all its daisy raptures, not for this faint eye, nor moan nor murmur, other gifts have followed for such loss. I would believe abundant recompense, for I have learned. अब वो ये बोल रहे हैं कि यंगर एज में जो भी मैंने सोचा, जिस भी तरीके से मैंने बिहेव किया और जितना मैं घूमा, तो उससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उनका कहने का मतलब ये है कि यंगर एज को अगर मैं वैल्यू देता हूँ, क्योंकि उस टाइम पे मैं एक्टिव था, उस टाइम पे एक तड़प थी मुझे हर चीज़ को जानने की, और वो अब नहीं है। जैसे अभी आपने पहले लाइन में पढ़ा कि एनिमल मूवमेंट्स, अब वो सारी चीज़ें नहीं हैं, लेकिन वो कहते हैं कि I am happy now, क्योंकि जब बॉयहुड में वो देखते थे इन सारी चीज़ों को, तो बॉयहुड में जब उन्होंने देखा तो वो सिर्फ प्लेजर के लिए देखा, वो मैच्योर थिंकिंग उनके अंदर नहीं थी, वो सीरियसनेस नहीं थी, वो सेंसियसनेस नहीं थी उनके अंदर। और अब जब वो देख रहे हैं आफ्टर फाइव इयर्स जब उन्होंने विजिट किया है, तो वो बोलते हैं कि अब एक काफ़ी अच्छे, अ, क्वांटिटी में, या फिर आप कह लो कि काफ़ी अच्छी मैच्योरिटी है उनके अंदर, जिस सारे थॉट्स को वो समअप कर सकते हैं और उसको बहुत अच्छे तरीके से समअप करके उस नेचर की ब्यूटी को वो समझ सकते हैं। तो वो बोल रहे हैं कि मेरे लिए ये टाइम ज़्यादा बेटर है उस बॉयहुड से। तो बॉयहुड वाली सारी चीज़ें मैंने अब छोड़ दी हैं, वो मेरा पास था, लेकिन अब जो मेरे पास में है वो मेरा प्रेजेंट है। और आज जिस तरीके से जिस मैच्योरिटी लेवल पे जाके मैं मेरी सोल को कनेक्ट कर पा रहा हूँ इस नेचर से, that is much more important than my boyhood time. इसीलिए इसको, अ, तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है पोएम को, और बताया भी गया है कि बॉयहुड में उन्होंने नेचर को कैसे फील किया और, अ, मिड एज में कैसे फील किया और लास्ट में उन्होंने कैसे फील किया। तो ये पॉइंट्स आप ज़रूर देखें, उसमें एक क्वेश्चन भी आता है इससे, इसीलिए इसकी समरी को समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
सो फ्रेंड्स, ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल ना भूलें। So please subscribe the channel.
और वीडियो अगर आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ आप लाइक बटन हिट करना बिल्कुल ना भूलें। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अपलोड करने के लिए। Thanks for watching. इसके दोनों पार्ट्स देखिए जो आपके लिए और भी इजीली अंडरस्टैंडेबल रहेगा। Thank you.